तो दोस्तों QNA की एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। जिन साथियों ने हैशटैग BoloRajGuruji के साथ मुझसे सवाल पूछे हैं, उन्हीं सवालों के जवाब इस वीडियो में देने वाला हूं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI। तो चलिए दोस्तों, आपके सवालों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। और आज के हमारे पहले साथी हैं जिनका नाम है राधिका। और राधिका जी पूछ रहे हैं, गुरुजी जब मैंने आयुष्मान कार्ड बनाने की कोशिश की, आधार कार्ड नंबर डालकर, तब नो फाउंड बेनिफिशियरी लिखा आ रहा है, इस योजना में कौन लोग योग्य हैं बताए तो। तो राधिका देखिए, मैं आपको कहना चाहूंगा, यदि आयुष्मान योजना के अंदर आपके परिवार का नाम नहीं आ रहा है तो देखिए इसके अंदर अपने वर्ष 2011 के अंदर जो जनगणना हुई थी और उसके अंदर जो गरीब परिवार थे उनको शामिल किया गया था। हालांकि फिलहाल यहाँ पे गवर्नमेंट का जो आंकड़ा था वो पूरा नहीं हुआ है। अलग-अलग जो राज्य हैं उनके अंदर राज्य सरकार है कई योजनाओं का लाभ है वो दे रहे थे। अगर मैं सीधा-सीधा यहाँ पे कहूं, यदि आप खाद्य सुरक्षा में आपका परिवार जुड़ा हुआ है तो आप फिलहाल की स्थिति में इसके लिए पात्र हैं। हालांकि बहुत सारे ऐसे गरीब परिवार हैं जो पात्र होते हुए इनका नाम नहीं आ रहा है, तो जल्द ही विभाग के द्वारा ऐसे परिवार का वो जोड़ा जाएगा। किस तरह से आप इसमें नाम जुड़वा सकते हैं, इसके लिए हमारी अलग से वीडियो आने वाली है, आप थोड़ा सा वेट है वो कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं ओके ओके। और इनका सवाल है, सर स्कूल एक्स्ट्रा मीडियम 1 से 8 लेने के लिए टोटल कितनी फीस, पोर्टल फीस प्लस बालिका शिक्षा फाउंडेशन प्लस एफडी देनी पड़ेगी, संडे कमेंट बॉक्स में बताना प्लीज। तो ओके ओके, मैं आपको कहना चाहूंगा, देखिए इसके लिए मैंने हाल ही में मान्यता को लेकर एक वीडियो बनाया था, पहले आप तसल्ली पूर्वक है उसको है सुन लीजिएगा, देख लीजिएगा और समझ लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे अपनी साइट के ऊपर दिशा निर्देश आपको मिल जाएंगे, पूरी जानकारी वहां पे वो दी गई है। और वैसे भी आप यहाँ पे देखिए, इसको एक्स्ट्रा मीडियम लेते हो तो शहरी क्षेत्र में 10,000 आवेदन फीस लगेगी। उसके अलावा एफडी और अपने ये जो बालिका शिक्षा फाउंडेशन की बात करें, जब आपको मान्यता मिल जाती है, अगर आपके पहले यहाँ पे एफडी जमा नहीं करवाई गई है तब यहाँ पे लाख रुपए और बालिका शिक्षा फाउंडेशन के 50,000 रुपए, लगभग 1.5 लाख रुपए आपको एक्स्ट्रा और है वो देने पड़ते हैं। बाकी वो वीडियो है उसके अंदर पूरी जानकारी है वो दी गई। और वैसे भी हमारी पीडीएफ फाइल है, देख लीजिएगा, थोड़ा सा टाइम है वो निकाल लीजिएगा हमारे लिए भी, ठीक है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं राइज खान, और ये पूछ रहे हैं, सर स्कूल परमानेंटली क्लोज हो गई है इस साल के लिए, यूडाइस ओपन नहीं हो रही है, क्या करें? तो देखिए राइज खान, मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, इसके लिए संबंधित सीबीओ से आपको पहले ही संपर्क करना चाहिए था कि आपकी स्कूल बंद हो गई, तो यहाँ पे एक फॉर्म था जीरो वन का, वो भर के आपको फिर से एक्टिव हो करवानी होती है। फिर भी अगर आप नहीं गए हैं तो एक बार उनसे व्यक्तिगत जाके संपर्क कर लीजिएगा, शायद वो एक्टिव हो वो कर दें, ठीक है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं बंशी पाटीदार, और ये सवाल है इनका, सर मेरे दस के, दस के बोर्ड फॉर्म में डीओबी गलत रह गई क्या, मैं किसी तरह से करेक्शन करवा सकता है? तो देखिए मैं यहाँ पे बंसी पाटीदार आपको बताना चाहूंगा, यदि अभी फिलहाल 2024 वाले एग्जाम के अंदर ये गलती हुई है तो आप आराम से कर सकते हैं। संबंधित स्कूल के द्वारा है आपको एक लेटर है बाई पोस्ट बोर्ड को भिजवाना पड़ेगा और उसकी जो राशि है प्रति जो करेक्शन है वो दो सौ रुपये होता है। अब तो यहाँ पे चार गुना फीस और लगेगी, तकरीबन चार गुना इसका कर लीजिएगा, उतने डीडी बना के आपको बोर्ड है वो भेजना पड़ता है। और संबंधित जो दस्तावेज है जहां पे ये वेरीफाई होता है कि आपकी डीओबी स्कूल रिकॉर्ड में ये है, तो उस आधार पे वो चेंज हो जाएगी। बाकी इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे संपर्क कीजिएगा और भी जानकारी आपको बता दूंगा। ठीक है, चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं सोशल मीडिया सर्विस, और इनका सवाल है, गुरुजी मैंने आपसे पिछली वीडियो में टेंथ बोर्ड 2024 के टाइम टेबल के बारे में बोला था, क्या हुआ RajGuruji उसका टाइम टेबल रिलीज करवाई? तो देखिए मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, जैसे जैसे साथियों की क्वेरी आती है वैसे वैसे मैं संबंधित डिपार्टमेंट को तुरंत भेज देता हूं, क्योंकि अगर मैं तुरंत नहीं भेजता हूं तो फिर मेरे भी दिमाग से वो निकल जाती है। और वैसे मैं आपकी सूचना मैंने बोर्ड को भेजा, आईटी डिपार्टमेंट के संबंधित जो एसीपी अधिकारी हैं उनको मैंने भेज दिया है, तो उन्होंने बोला हाँ ठीक है हम जल्द ही अपलोड करवा देंगे। अभी तो यार देखिए मैं तो बोर्ड का अधिकारी नहीं हूं, मैं तो उनको सूचना और रिक्वेस्ट ही उनसे कर सकता हूं। हालांकि उन्होंने कहा है कि हम जल्द से जल्द है अपलोड है वो करवा देंगे, शायद कोई इंटरनल समस्या होगी उनके सामने, अब पता नहीं उसके बारे में तो मैंने ज़्यादा उनसे इस मैटर में बात भी नहीं की है, लेकिन जल्द हो जाएगा। फिर भी हम मंडे को एक बार उनको फिर से याद है वो दिला देंगे और फोन कॉल के द्वारा मैं पूछ भी लूंगा। हालांकि अभी तो मैंने वैसे उनको सोशल मीडिया के द्वारा सूचना है वो दी थी। ठीक है, चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं दीपक कुमार, और इनका सवाल है, हमारे स्कूल का नाम एनएसपी कॉर्नर एप्लीकेशन कॉर्नर में नाम है, बट पीएमएसएस में नाम नहीं आ रहा है, क्या करें, हो सकता है? तो देखिए दीपक कुमार, मैं आपको कहना चाहूंगा आपने मुझे पूरी जानकारी नहीं बताई। देखिए इसके लिए एनएसपी पोर्टल पे स्कूल का रजिस्टर्ड होना जरूरी है। अगर रजिस्टर है फिर भी यहाँ पे नाम नहीं आ रहा है तो यहाँ पे कोई ना कोई टेक्निकल फॉल्ट है, तो संबंधित डिपार्टमेंट से है आपको इसके लिए बात करनी चाहिए। जो आपका एनएसपी है उनकी जो सपोर्ट मेल है उस पर आपको मेल करना चाहिए, या फिर आपके जो सीबीओ हैं या डीओ अधिकारी हैं उनसे आपको संपर्क करना चाहिए, क्योंकि उनके पास भी है एनएसपी की आईडी होती है, तो वो देख लेते हैं कि कौन सी स्कूल में यहाँ पे कोई समस्या आ रही है कि नहीं आ रही, क्यों नाम नहीं शो रहा है। तो एक बार आप उनसे व्यक्तिगत संपर्क कीजिएगा और जो भी उनके साथ बात हो क्या बताते हैं मुझे इंस्टाग्राम पे सूचित कीजिएगा, फिर आगे आपको कोई दूसरा समाधान बताऊंगा। ठीक है, चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं आरपीएसएस चुरू, और ये सवाल है इनका, नमस्कार सर जी। जी नमस्कार, दो बार नमस्कार आपकी। और सवाल इनका यह है कि आरटी के फॉर्म फरवरी में शुरू हो जाएंगे, तो जब अभिभावक आवेदन करे तो उसे कक्षा प्रथम ही दिखता है, इसलिए मैं पूछना चाहता हूं वहां पर डबल पी फाइव भी शो हो, इसलिए क्या प्रोसेस रहेगी कृपया बताने का कष्ट करें। तो चूरू वाले भैया मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए जब भी आप आरटी के एडमिशन चले तो स्कूल की जो प्रोफाइल अपडेट करते हो ना, उस समय यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि प्रथम क्लास आपकी कौन सी है, पूर्व प्राथमिक डबल पी थ्री फोर फाइव है, वहां पे लिस्ट में नाम आएगा फर्स्ट तक, ठीक है। अगर लिस्ट में नाम नहीं आ रहा है फिर आपको डी ऑफिस से है वो एक्टिव करवाना पड़ेगा। तो एक बार प्रोफाइल अनलॉक होने दीजिएगा और फरवरी मार्च के अंदर जब आवेदन चलेंगे तब आपका काम हो जाएगा। और वैसे भी ये जानकारी तो मैं हर बार आपको आरटी वाले वीडियो में बताते रहता हूं, आप लगातार हमारे साथ जुड़े तो रहते नहीं हो। आपका काम बना निकल लिए, फिर RAJ GURU JI कौन सी वीडियो डालता है कोई मतलब नहीं है। खैर कोई बात नहीं, आपकी मर्जी है, मेरा काम है सूचना देने का, ठीक है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले यूजर इतना इतना, ठीक है। इनका सवाल यह है, सर आरटी एडमिशन कब होंगे और आयु कितनी होंगी? तो भैया देखिए, जिसने भी ये सवाल पूछा है मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, आरटी एडमिशन की जो प्रोसेस है वो हर साल फरवरी और मार्च माह में है वो चलती है। अब जैसे इसके बारे में नए सेशन के अंदर अपडेट आएगा तो अपडेट की जानकारी मैं आपको जरूर दूंगा और उसी समय है आपके सभी नियमों की जानकारी वो भी बताऊंगा, एज को लेके है किस तरह से एडमिशन होता है। फिर भी दिल को तसल्ली देने के लिए हमारी पुरानी वीडियो है, बस आपके सामने जब भी कोई समस्या है स्कूल से रिलेटेड, स्कॉलरशिप से है, सरकारी योजनाओं से है, एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी समस्या है, आप यूट्यूब पे जाया करो और जो आपकी समस्या है वो लिखा करो और लास्ट में बाय गुरु RAJ GURU JI लिख दिया करो, तो संबंधित वीडियो है वो आपके सामने आ जाएंगे। और वैसे भी RAJ GURUJI आरटी लिखोगे ना तो मेरे मेरे वीडियो आपको भरे पड़ेंगे, क्योंकि इस बारे में मैं ही ज्यादा जानकारी है और सही सही जानकारी हमारे साथियों को देता हूं, तो आप वेट कीजिएगा। और देखिए एज तो नॉर्मली रहती है अलग अलग कक्षा के अनुसार, यहाँ पे अगर फर्स्ट में एडमिशन करवाना चाहते हो तो छह से लेकर सात तक बच्चे की आयु होनी चाहिए। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं एल सी यादव, और इनका सवाल यह है, किसी बच्चे का स्थायी प्रवेश दो बार हो गया, एस आर नंबर भी दो मिल गए, अब एक को डिलीट कैसे करें? अगर समस्या पीएसपी पोर्टल की है तो भैया एक टीसी जारी कर दो ना वहां से, और आपका जो एसआर रजिस्टर ऑफलाइन वाला है वहां पे रिमार्क है वो डाल दो, डुप्लीकेसी का है ना कि भाई डुप्लीकेट एसआर चढ़ गया इस वजह से इससे संबंधित एसआर है, इस स्टूडेंट का रिकॉर्ड फलाने फलाने एसआर नंबर पे देख, इस तरह का एक रिमार्क है वो डाल दीजिएगा, कोई तकलीफ आपके सामने नहीं आएगी। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं शिवम तिवारी, और इनका सवाल है, सर रिजल्ट शीट को लेकर वीडियो बनाए प्राइवेट स्कूल के लिए 2022-23 सीट को 23-24 में यूज कर सकते हैं क्या? तो सीएम तिवारी भाई देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं स्कूल साथियों के लिए इतनी मेहनत करता हूं, इतनी मेहनत करता हूं, बस पूछो मत आप, लेकिन फिर भी दिल से सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। वो इसलिए है कि देखिए जब भी उनसे रिलेटेड कोई काम होता है या उनके सामने समस्या आती है तब उनको RAJ GURU JI की याद आती है, चलो यार RAJ GURU JI ने कुछ बताया। मैं रोजाना कोई ना कोई जानकारी आपके लिए है वीडियो के माध्यम से अपलोड करता ही रहता हूं, हमारे चैनल के ऊपर है, तो पांच दस मिनट है आप देख लिया करो। और दूसरी बात यह है कि देखिए पिछली बार भी हमने है अपने वो जो सिटोर वाले, मैं तो सिटोर ही बोलता हूं उनको, उन्होंने पेड कर दी। फिर भैया हमारे जो माननीय राजस्थान के एक्सेल गुरु हैं हीरालाल जी, उनसे हमने बहुत रिक्वेस्ट की। रिक्वेस्ट करने के बाद आपके लिए वो फ्री में एक्सेल शीट हमने प्रोवाइड करवाई। अब यहां पे देखिए, उस समय मैंने आपसे ही रिक्वेस्ट किया था कि भैया हीरालाल जी को भी आप सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि देखिए हम क्या चाहते हैं भैया, हम आपको जो भी चीज फ्री में अवेलेबल करवा रहे हैं, बस आपकी दुआ, प्यार और सपोर्ट ही तो मांगते हैं आपसे। बस इतना जरूर कहते हैं कि भैया चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो, और अपना वीडियो पे एक लाइक कर दो, एक अच्छा सा कमेंट कर दो, ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। हालांकि ठीक है, मेरी वीडियो पे तो ठीक ठाक व्यूज भी आ रहे हैं और आप जैसे साथियों का लगातार मुझे प्यार भी मिल रहा है, लेकिन दूसरी तरफ अगर हीरालाल जी के चैनल पर विजिट करें तो वहां पर देखिए आपका प्यार सपोर्ट नहीं है। तो भैया आप उनकी वीडियो देखा करो, काफी सारी एक्सेल शीट है वो प्रोवाइड करवाते हैं, उनकी टोटल एक्सेल शीट है आपको हमारी वेबसाइट में मिलती है। हीरालाल जी के नाम से मैंने एक पेज है वो क्रिएट कर रखा है, मिल जाएगी। फिर भी देखिए यहाँ रही बात तेईस चौबीस वाली, तो इसके ऊपर भी हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे और आपके लिए एक्सेल शीट है वो प्रोवाइड करवाएंगे। लेकिन भैया उनके चैनल पे जाके ज्यादा से ज्यादा रिक्वेस्ट कर लो, अंदर की बात आपको बता रहा हूं, ठीक है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं एबीसीडी एक दो तीन चार भाई, और इनका सवाल यह है, ये नाम मुझे बहुत अच्छा लगा भैया, इसके लिए दिल से आपको है I love you, ठीक है ना। चलिए सवाल ये है, यूडाइस में 500 स्टूडेंट की एंट्री हो गई है, पोर्टल पर 600 स्टूडेंट हैं, फिल्टर लगाकर कैसे चेक करें कि कौन सा स्टूडेंट यूडाइस में रह गया, बोलकर बता दो, न्यू वीडियो बनाकर बता दो। यार ये छोटी छोटी बात के लिए वीडियो कहाँ का बना यार, सीधा सा सिंपल है, सीधा तरीका आपको बता रहा हूं। पीएसपी पोर्टल का हर क्लास वाइज प्रिंट ले लो, क्योंकि वैसे वहां पे तो एक्सेल शीट तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन कंट्रोल पी दबाओ पूरा आ जाएगा और उसके प्रिंट आउट ले लो। इधर से अपनी यूडाइस के ऊपर पूरे स्टूडेंट की डेटा शीट है एक्सेल में डाउनलोड हो जाती है, उसको डाउनलोड कर लो। क्लास वाइज स्टूडेंट को है छांट छांट के अलग अलग ना फिल्टर लगा लो एक्सेल शीट के अंदर, और भैया फिर प्रिंट आउट ले लो और टिक लगाते जाओ। दो आदमी बिठा लो, ठीक है ना, एक मुझे बिठा लो, एक आप बैठ जाओ, मैं बोलूंगा आप टिक लगा लेना, लेकिन मैं कैसे आऊंगा आपके साथ, मैं तो नहीं आ सकता, लेकिन इस तरह से टिक लगा लो। दो फाइलें एक साथ आपको करनी पड़ेंगी, वैसा कोई अपने पीएसपी पोर्टल पर फिल्टर लगाने का कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा आपको दिमाग लगा के काम करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए फिर भी वीडियो के देखते हैं, इस प्रकार की समस्या ज्यादा तो नहीं है, जब मैं वीडियो तभी बनाता हूं जब ज्यादा से ज्यादा समस्या आती है। चलिए सवाल तो लगभग है वो कंप्लीट हो गए हैं, आशा रखता हूं कि शायद आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक है वो जरूर कीजिएगा, और अगर आप भी चाहते हैं कि आने वाले संडे कमेंट बॉक्स वीडियो के अंदर आपका कोई सवाल मैं इसी तरह से लूं और आपको जवाब दूं, तो हमेशा जब भी सवाल करो तो हैशटैग BoloRajGuruji के साथ अपना सवाल हो लिखा करो। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।